आज World Cancer Day और World Cancer Day पर यह जो प्रोग्राम रखा गया है इस जड़ेश देश से रखा गया है कि लोगों को थोड़ा सा कैंसर के बारे में बताया जाए कि इसकी प्रेवेंशिन कैसे हो सकती है इसका ट्रीटमेंट इस जांक से हो सकता है और इसकी डिटक्शन यह डैगनोस्थी ज का एक जो उदेश है, जिस उदेश के साथ ही चलती है, इसमें से काफी प्राइमरी उदेश ये है कि लोगों के स्वास्त को इंप्रूव करने में कंट्रिबू करना है, लोगों का अच्छा स्वास्त रहे, इन फैक्ट हमारा मोटू है, स्वास्त, संजिद्धी और संसकारिथ भार्थ बनाना भार्थ उसमें पहला जो है स्वास्त, उस उदेश से ये किया गया है, हमारे साथ नरायना हॉस्पिटल वालों ने ऐसके बारे में, नरायना हॉस्पिटल आपको बटाए इस एरिया में आपकी अच्छा प्रथम एक इंस्ट्यूशन उपर के सामने आया है, तेश भर में भी उसका बहुत अच्छा नाम है, और वहां से हमारे दॉक्टर अभीनफ चोधरी है, जो कि आज यहां पर इसके बारे में लोगों को एक जानकारी देगे, ताकि लोग कैंसर के वह लिए की जो कैंसर है, उसको अर्ली कैसे डिटक्ट किया जाए, उसको शुरू के स्टेज में ही अगर डिटक्ट कर लिया जाता है, तो वह खूर हो जाता है, तो हम यही अवेरनेस बहलाने आए हैं कि अगर आपको ऐसा सिम्टम्स हैं, तो आप इगनोर मत कीजिए, तु जल्दी डियाग्नोज हो जाता है अर्ली स्टेज में तो आप कैंसर मुक्त हो जाएंगे इलाज से यही आज का थीम हो रहे है I have been a Dr. Abhinav Chodri serves as a senior consultant in the department of surgical oncology with over a decade of experience in performing intricate oncology surgeries इकन हस्टोड़ी चाजिस पहिरा इकन ही केंगा ऑ्चाञ्ट and स्टेकर प्रद्वें इस्टारिंए 12 व्लू छॉगोंचए ऑूजम करेंगे है। जो कैंसर है उसके जेनरली स्पीकिंग चार स्टेज़ेस होते हैं स्टेज 1 स्टेज 4 स्टेज 1 है जो बिल्कुल इनिशल स्टेज पे होता है और स्टेज 4 वो और फैल गया है जो स्टेज 4 कैंसर है वो इंक्यूरबल होता है और उसमें हम इंसान की लाइफ को बढ़ा सकते हैं कीमो थेरपी वगएरा देखे